नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने office guru channel में। दोस्तों आज हम Excel में सीखने वाले हैं कि अगर हमारे Excel के अंदर हम जो भी डेटा मेंटेन कर रहे हैं या जो भी रिपोर्ट्स जनरेट कर रहे हैं दोस्तों, उस रिपोर्ट में अगर डेट का फॉर्मेट चेंज करना है या आपके पास डेट का कॉलम है, आप चाहते हैं कि उसके फॉर्मेट को चेंज हो जाए, तो ये कुछ फॉर्मेट मैंने बनाया दोस्तों। अगर ये ये करेक्ट डेज है, ठीक है दोस्तों, ये डेट है, आपको ये फॉर्मेट में चाहिए डेट या ये फॉर्मेट, ये देखिए अलग अलग फॉर्मेट है दोस्तों। इस फॉर्मेट में चाहे तो आपको क्या करना पड़ेगा ये आज हम सीखने वाले हैं। कभी कभी ज़रूरत पड़ती है दोस्तों कि कभी कभी मैनेजर्स कहते हैं कि यार रिपोर्ट्स जो बनाते हैं हम, तो वहाँ पे टू थाउजेंड ट्वेंटी ये ईयर डालने की ज़रूरत नहीं, बस उन्हें डे और मंथ चाहिए, तो आप इस तरीके से दे सकते हैं। अगर उनको डे डेट जो है अगर फुल डेट चाहिए, जैसे कि फर्स्ट जैन टू थाउजेंड ट्वेंटी, तो आप इस तरीके से दे सकते हैं। अगर कभी ज़रूरत पड़ी तो उनको डेज नहीं चाहिए, सिर्फ मंथ और ईयर चाहिए, तो इस तरीके से आप डे डेट उन्हें दे सकते हैं। अगर उनको जनवरी की स्पेलिंग भी पूरी चाहिए और टू थाउजेंड ट्वेंटी भी इसी तरह इस तरीके से चाहिए, तो आप ये भी फॉर्मेट अप्लाई कर सकते हैं। और लास्ट वाला फॉर्मेट है ये देखिए, जनवरी मतलब मंथ, डे और ईयर, इस तरीके से फॉर्मेटिंग अगर चाहिए तो वो भी आप Excel में इजीली अप्लाई कर सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं कि हम ये सारे फॉर्मेट हम यूज़ करेंगे ये वाले डेट के ऊपर, ठीक है दोस्तों। देखिए दोस्तों, अगर आपने कहीं समरी बनाई या रिपोर्ट्स बनाए हैं दोस्तों, कभी कभी क्या होता है आपके मैनेजर्स या सीनियर्स कहेंगे आपको कि ईयर देने की ज़रूरत नहीं, बस डे और मंथ मुझे यहाँ पे चाहिए। तो आप इसे क्या करेंगे, सिंपली आपको इस डेट को सिलेक्ट करना है, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों राइट क्लिक कर दीजिए, नहीं तो आप यहाँ से भी चेंज करते हैं, लेकिन यहाँ पे ऑप्शंस कम है। देखिए दोस्तों यहाँ पे कैसे शॉर्ट डेट है और ये लॉन्ग डेट है, ये दो ही ऑप्शन यहाँ पे। तो मैं आपको बताऊंगा कि देखिए यहाँ पे अगर आपने क्लिक किया नंबर फॉर्मेट पे, क्लिक करने के बाद फॉर्मेट सेल का जो एक डायलॉग बॉक्स ओपन होता है वो आप राइट क्लिक करके फॉर्मेट सेल यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए जैसे ये डायलॉग बॉक्स आ गया है दोस्तों, आपको सिंपली यहाँ पे नंबर्स को क्लिक करना है इस टैब को, और यहाँ पे कैटेगरीज में देखिए डेट है, इसे डेट को सिलेक्ट करना है और टाइप के अंदर आपको बहुत सारे डेट के अलग अलग फॉर्मेट डिस्प्ले हो जाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो आपको कहा कि अगर मान लीजिए आपको डे और मंथ ही शो करना है तो दोस्तों आप ये सिंपली ये वाला सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आपने सिलेक्ट किया तो आप सैम्पल में देख सकते हैं कि डेट किस तरीके से डिस्प्ले होने वाली है। फर्स्ट जैन कर दीजिए ओके।
देखिए दोस्तों, आप इस तरीके से डेट का फॉर्मेट चेंज कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अगर आपको कहा कि ऐसी फुल डेट चाहिए और मंथ जो है टेक्स्ट में चाहिए, जैसे कि first Jan two thousand twenty, तो हम इसे भी इजीली कर सकते हैं। देखिए आपको सिंपली अगर आपके पास इस तरीके से डेट है, आपका मैनेजर ने कहा कि आपको कि रिपोर्ट में डेट फुल डेट चाहिए, मंथ ईयर और डे भी चाहिए, तो हम क्या करेंगे, right click, format cell, format cell के बाद नंबर्स, डेट, और देखिए दोस्तों इस टाइप में हम क्या करेंगे, स्क्रॉल बार को थोड़ा सा क्लिक करेंगे और नीचे देखेंगे यहाँ पे देखिए फुल डेट यहाँ पे भी है। बस इसे क्लिक करके सैंपल में देखिए फर्स्ट जैन ट्वेंटी, बस आपको यहाँ पे ओके बटन को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों डेट आ गई फर्स्ट और जैन जो है वो आ गया है टेक्स्ट में और टू थाउजेंड ट्वेंटी मतलब ईयर भी यहाँ पे मेंशन होगा। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से आप चेंज कर सकते हैं। अगर आपको कहा कि सिर्फ मंथ और ईयर चाहिए तो हम क्या करेंगे दोस्तों, वो भी बहुत सिंपल है। आपको सिंपली इस डेट को सिलेक्ट करना है, राइट क्लिक, फॉर्मेट सेल को क्लिक कर दीजिए, नंबर्स को सिलेक्ट कर दीजिए, डेट कैटेगरी में आइए और यहाँ पे हम जाएंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए मार्च ट्वेल्व, बस इसे सिंपली सिलेक्ट करके चेक कीजिए, मंथ और ईयर दोनों आ गए, बस कर दीजिए ओके बटन पे क्लिक। कभी कभी इस डेट का आपको पिवट टेबल में भी बहुत यूज होता है दोस्तों। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, अब अगर आपको यहाँ पे इस तरीके से डेट चाहिए जनवरी से फुल में, दोस्तों हमें जनवरी की फुल स्पेलिंग चाहिए, उसके बाद टू थाउजेंड ट्वेंटी। क्या होता है दोस्तों, अलग अलग कंपनी में अलग अलग डिपार्टमेंट में उनकी जो रिक्वायरमेंट उस तरीके से आपको डेट फॉर्मेट चेंज करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, अगर इस तरीके से डेट चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, देखिए आपको सिंपली वो डेट का कॉलम सेलेक्ट करना है और उसके बाद राइट क्लिक कर दीजिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों फॉर्मेट सेल का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, नंबर्स के नंबर्स के टैब को सिलेक्ट करना है, फिर डेट को सिलेक्ट करना है। डेट को सिलेक्ट करने के बाद हमको इस तरीके से जनवरी की फुल स्पेलिंग चाहिए। चलिए नीचे यहाँ पे ड्रॉप डाउन बॉक्स में देखिए ये है मार्च ट्वेल्व, बस इसे सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए सैंपल में जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी। ठीक है दोस्तों, इसे क्लिक कर दीजिए। ओके बटन को क्लिक करने के बाद देखिए आ गई फुल डेट। ठीक है ना दोस्तों। अगर दोस्तों आपने कहा कि यहाँ पे जो भी डेट्स दिखाई दे रही यहाँ पे टू थाउजेंड ट्वेंटी से फुल चाहिए तो हम क्या करेंगे, देखिए दोस्तों इस डेट को मैं चेंज करके दिखाता हूँ। अगर ये डेट जो शो हो रही है फर्स्ट जैन फर्स्ट पे, अगर आपको यहाँ पे चाहिए ईयर चाहिए फुल टू थाउजेंड ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी कैसे करेंगे, देखिए फॉर्मेट सेल को क्लिक करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, राइट क्लिक फॉर्मेट सेल, और यहाँ पे जब देखेंगे आपको तो यहाँ पे फोर्टीन मार्च है, यहाँ पे फुल डेट दिखाई नहीं दे रही दोस्तों, करेक्ट है दोस्तों। तो हम क्या करेंगे, देखिए मैं सिंपली एक डेट को सिलेक्ट करके रखता हूँ और यहाँ पे मुझे आ रहा है फर्स्ट जैन ट्वेंटी, हमें चाहिए year full to twenty twenty. तो हम क्या करेंगे दोस्तों, आपको सिंपली क्लिक करना है यहाँ पे कस्टम में। कस्टम में जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे देखिए यहाँ से भी आप चूज कर सकते हो वो फॉर्मेट दोस्तों। देखिए देखिए एक सिंपल सा फॉर्मेट है D D M M Y Y. D D मतलब डे, एम एम मतलब मंथ, वाई वाई मतलब ईयर। ये उसके क्या है सर फॉर्मेट से दोस्तों, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो फर्स्ट जैन ट्वेंटी, तो ईयर जो है ना दोस्तों, यहाँ पे देखिए वाई वाई मतलब ईयर के स्टार्ट के दो डिजिट लिए, ट्रिपल एम मतलब J A N, D D मतलब जीरो वन। अगर एक ही डी लिख लिख रखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे वन हो जाएगा। एक बार ट्राई करके देखेंगे, देखिए दोस्तों, ठीक है। और एक बार डी देंगे तो यहाँ पे जीरो वन, फिर ईयर को भी आपको वाई देना पड़ेगा दोस्तों। देखिए फोर टाइम वाई दिया क्या हुआ दोस्तों, टू थाउजेंड ट्वेंटी फुल डेट आ गई। बस इसे ओके बटन को क्लिक कर दीजिए। देखिए आप ईयर भी फुल अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। बस आपको वो फॉर्मेट सेल में जाना पड़ेगा और वहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, कस्टम में जाके थोड़े से चेंजेस करने पड़ेंगे दोस्तों, ठीक है। चलिए दोस्तों अभी हम देखेंगे कि ये वाली डेट हमने यहाँ पे अप्लाई की है। अब ये वाला देखेंगे कि हमें अगर आपके कंपनी में ऐसा रहा कि जनवरी की फुल स्पेलिंग भी चाहिए, फिर उसके बाद डे भी चाहिए, कॉमा, फिर उसके बाद चाहिए आपको फुल ईयर। इस तरीके से अगर डेट आपको चेंज करनी है तो आप क्या करना पड़ेगा दोस्तों, आपको सिंपली डेट के कॉलम के डेट को सिलेक्ट करना है, फिर राइट क्लिक, राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे फॉर्मेट सेल के ऑप्शन में जाना है। ऑप्शन में जाने के बाद दोस्तों फॉर्मेट सेल का एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा दोस्तों। यहाँ पे आपको नंबर्स को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कैटेगरी के ग्रुप में आपको डेट को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे टाइप में देखना है दोस्तों आपकी डेट कौन सी है इसमें से। तो देखिए यहाँ पे March fourteen two thousand twelve, मतलब हमारी डेट कन्वर्ट होके क्या हो जाएगी दोस्तों, January one comma two thousand twenty. बस कर दीजिए ओके बटन पे क्लिक, तो हमारे सारे जितने भी डेट थे उनके फॉर्मेट चेंज हो गए। देखिए दोस्तों कितना सिंपल है।
और कस्टम में आप जाके मैनुअली भी डेट का फॉर्मेट दे सकते हैं। जैसे कि देखिए दोस्तों, सिलेक्ट किया और right click, format cell, date, अगर आपने ये वाली डेट ली, ठीक है दोस्तों, अगर अगर आपके सिस्टम में जो डेट है वो D D M M Y Y है, सिस्टम की डेट कभी भी देखी नहीं की दोस्तों, तो उस तरीके से आप उस डेट को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे कस्टम में अगर जाने के बाद यहाँ पे अगर हमने थोड़ा डेट का फॉर्मेट अगर ऐसा किया दोस्तों, ओके बटन को क्लिक कीजिए, देखिए उस यहाँ पे मंथ पहले आ गया, उसके बाद डे, फिर उसके बाद ईयर। इस तरीके से आप कस्टम में जाके भी डेट के फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं। दोस्तों ये था हमारा आज का session, how to change date format. Date format कितने प्रकार से हम चेंज कर सकते हैं एज पर our requirement. ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये मेरा सेशन, ये वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक और कमेंट करना मत भूलिए दोस्तों। बहुत बहुत शुक्रिया और धन्यवाद।